आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे D Pharmacy और B Pharmacy के बारे में कि ये कोर्सेज क्या हैं। diploma in pharmacy और bachelor degree in pharmacy. Pharmacy का मतलब ये होता है कि वो आपका एक ऐसी ब्रांच साइंस की जहां पर आप ड्रग और मेडिसिन्स के मैन्युफैक्चरिंग और उनकी मार्केटिंग से रिलेटेड स्टडी करते हैं। अब मेडिकल फील्ड ही है एक तरीके का ये, जैसे कि आप एमबीबीएस के बाद में और जो सबसे अच्छा कोर्स माना जाता है बायो या मैथ्स के स्टूडेंट्स में भी इसमें एडमिशन ले सकते हैं। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये जब हम इसमें डिस्कस करेंगे तो आप लास्ट तक एक सही कहीं ना कहीं डिसीजन पे पहुंचेंगे कि आपको डिप्लोमा करना चाहिए या बैचलर डिग्री करना चाहिए। तो इसको ज़रूर सुने आखिरी तक। और सबसे जो इम्पॉर्टेंट बात है, जब आप किसी भी डिग्री या डिप्लोमा कॉलेज में एडमिशन ले रहे होते हैं तो उसका पीसीआई अप्रूवल ज़रूर देखें कॉलेज का। क्यों पीसीआई अप्रूवल देखना ज़रूरी है? क्योंकि आपका बैचलर डिग्री और ये डिप्लोमा करने का सबसे इम्पॉर्टेंट पर्पस यही होता है कि आप एक अच्छी गवर्नमेंट जॉब या एक मेडिकल शॉप या अपने आप को रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट करवा हो पाएँ, या रजिस्टर्ड जिसको हम बोलते हैं फार्मासिस्ट। जैसे कोई भी डिग्री आपका ये टेक्निकल कोर्स है तो इसमें करने के बाद में आपको रजिस्ट्रेशन कराना होता है पीसीआई से। यदि आपका कॉलेज पीसीआई अप्रूवल नहीं होगा तो आपको लाइसेंस बनवाने में और गवर्नमेंट जॉब को करने में बहुत ज़्यादा समस्या का सामना आपको करना पड़ेगा। ये पीसीआई क्या होता है? Pharmacy काउंसिल ऑफ इंडिया। ये एक तरीके की रेगुलेटरी बॉडी है, मतलब एक अथॉरिटी है। इनके कई सारे गाइडलाइन होती हैं, कई सारे इनके नियम होते हैं। उन नियमों को यदि कॉलेज और कोई भी संस्था यदि उनको मान्यता इस चीज़ की चाहिए होती है तो इनके कुछ नियम और कानून होते हैं, उनको ये फॉलो अप करना पड़ता है, तभी उन कॉलेजेस को पीसीआई अप्रूवल मिलता है। और जिन कॉलेज को पीसीआई अप्रूवल मिलता है उन्हीं कॉलेज के स्टूडेंट्स को या जो वहाँ से डिप्लोमा या डिग्री कर रहे होते हैं उनको एज अ रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट के तौर पर जाना जाता है। नहीं तो आपको बहुत समस्या का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि आने वाले समय में पीसीआई जो अप्रूवल की बात करें तो ये कई सारे कॉलेजेस यदि रिक्वायरमेंट इसको नहीं फॉलो करेंगे तो उनको ये मान्यता नहीं मिलती है। इस बात को आपको ध्यान में रखना है, सबसे इंपॉर्टेंट, चाहे आप डिग्री करें चाहे डिप्लोमा, पीसीआई अप्रूवल दोनों में ज़रूरी है। अब B Pharmacy और D Pharmacy को हम एक डिफरेंस के तौर पर देखते हैं कि क्या डिफरेंसेस हैं और किसको क्या करना चाहिए। यदि आप इस वीडियो को उस पर्पज से देख रहे हैं तो आप एक अच्छे कंक्लूजन पर पहुंचेंगे। तो B Pharmacy की हम बात करें तो ये चार साल का कोर्स है और D Pharmacy की बात करें तो ये दो साल का एक डिप्लोमा कोर्स है जिसको हम शॉर्ट टर्म कोर्स बोलते हैं। यदि आपको लगता है कि आपको केवल और केवल मेडिकल शॉप ही आपका पर्पस है कि आपको एक मेडिकल शॉप ओपन करनी है तो डिप्लोमा सबसे बेस्ट होता है। लेकिन यदि आप 12th के स्टूडेंट हैं और जस्ट आपने अभी अपना 12th कंप्लीट किया है तो मैं आपको सजेस्ट नहीं क्यों करूंगा कि आप डिप्लोमा करें। केवल आपका पर्पस एक मेडिकल शॉप ओपन करना है तो आप डिप्लोमा के लिए जाएं आप। लेकिन यदि आप जस्ट आपने 12th किया है तो मैं आपको डिप्लोमा के लिए सजेस्ट नहीं करूंगा। इसको हम डिस्कस करेंगे कि क्यों मैं आपको बोल रहा हूं कि डिप्लोमा के लिए मैं सजेस्ट नहीं करूंगा। अब कौन इसको कर सकता है हम उसके लिए बात करते हैं। तो बी Pharmacy और d Pharmacy को कौन कर सकता है? आपका जिनका 12th से पास आउट स्टूडेंट्स हैं, जिनका मैथ्स या तो बायोलॉजी सब्जेक्ट है, मैथ्स या बायोलॉजी और साथ में फिजिक्स केमिस्ट्री, ठीक है, मैथ्स या बायो दोनों में से कोई एक सब्जेक्ट होना जरूरी है, और आपका केमिस्ट्री और फिजिक्स। मिनिमम परसेंटेज की हम बात करें तो अभी गवर्नमेंट ने जो लास्ट ईयर से जो है एक, एक प्लस पॉइंट दे दिया है कि जिन बच्चों के कम परसेंटेज भी हैं, अप्रॉक्सीमेटली 45 भी परसेंटेज है, वो भी जो है कई कॉलेजेस उनको या जो डीटीई आपकी बोले तो वो एडमिशन दे देती। पहले ये प्रॉब्लम होती थी कि आपके जो परसेंटेज हैं एक पर्टिकुलर क्राइटेरिया था, ये ज़्यादा था, अभी कम हो गया। तो ये एक अच्छी खबर है आप लोगों के लिए, जिनके कम परसेंटेज भी किसी कारण से आ गए हैं तो वो भी इस कोर्स को कर सकते हैं, और ज़्यादा अच्छे परसेंटेज हैं तो ये तो प्लस पॉइंट है, आपको जो है कॉलेज ईजीली मिल जाएगा। दूसरी चीज़ आपको जो इम्पोर्टेंट याद रखनी है कि आपको जब कभी कॉलेज में जा रहे हैं एडमिशन के लिए तो पीसीआई अप्रूवल के साथ में आपको फैकल्टी को भी ध्यान में रखना है और कॉलेज कैंपस को भी ध्यान में रखना है कि उसके पास में लैब्स हैं, प्रॉपर क्लासरूम्स हैं कि नहीं, ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। अब हम बात करते हैं डिग्री के बारे में। तो डिग्री 4 साल का कोर्स होता है और इसमें जो एग्ज़ाम का पैटर्न की हम बात करें तो ये सेमेस्टर सिस्टम होता है। सेमेस्टर सिस्टम का मतलब क्या होता है कि 6-6 मंथ में एक साल डिवाइड होता है। जैसे कि आपका वन फर्स्ट ईयर है तो वो दो पार्ट में डिवाइड रहेगा, फर्स्ट सेम और सेकंड सेम। वैसे 8 सेमेस्टर तक ये डिवाइडेड होता है, मतलब आपको यदि 4 साल में 8 बार आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा। लेकिन डिप्लोमा की बात करें तो ये ईयरली एग्ज़ाम होते हैं, इसके मतलब कि आपके मेन एग्ज़ाम जो होते हैं साल में 2 बार होते हैं, एक आपका फर्स्ट ईयर का और एक सेकेंड ईयर का, और इस तरीके से आपका डिप्लोमा कंप्लीट हो जाता है। अब बैचलर डिग्री की बात करें तो बैचलर डिग्री किनको करना चाहिए? जो स्टूडेंट्स ने 12th क्वालिफाई किया है वो स्टूडेंट आप क्या करना चाहिए, बैचलर डिग्री को ही प्रेफर करना चाहिए। उसका रीज़न क्यों मैं बताना चाहूँगा कि डिप्लोमा यदि आप करते हैं तो डिप्लोमा एक शॉर्ट टर्म कोर्स है। यदि आपको केवल पर्पस, मैं फिर बोल रहा हूँ कि मेडिकल शॉप बस ओपन करना है तो डिप्लोमा को ही करना है आपको, फिर बैचलर डिग्री नहीं जाना है। लेकिन एज अ 12th के स्टूडेंट हैं आप तो आपके पास में भी बहुत लंबा टाइम होता है लाइफ का, तो एक कॉलेज लाइफ को आपको ज़रूर एंजॉय करना चाहिए और वो बैचलर डिग्री आपको जाना चाहिए। तो बैचलर डिग्री 4 साल आपको लगेंगे, बस 2 साल का फ़र्क रहेगा, लेकिन उसके प्लस पॉइंट आपके लिए अच्छे होंगे। कैसे?
डिप्लोमा आपका एक शॉर्ट टर्म कोर्स है पहली चीज़ तो, और बैचलर डिग्री कहीं ना कहीं एक सुपीरियर है अदर चीज़ों में। कैसे? जैसे कि बैचलर डिग्री में जो है कई सारे गवर्नमेंट के एग्ज़ाम्स होते हैं, चाहे हम एसएससी की बात कर लें या अदर गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स जो होते हैं, उनकी एक मिनिमम रिक्वायरमेंट होती है कि कोई भी बैचलर डिग्री आपके पास में होनी चाहिए। लेकिन डिप्लोमा बस होने से क्या होगा कि आप केवल फार्मा से रिलेटेड जो एग्ज़ाम्स है गवर्नमेंट और जो डिप्लोमा जिसमें मांगा गया है, आप वही गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स दे सकते हैं। लेकिन बैचलर डिग्री करने में आपको ये बेनिफिट होगा कि आप जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम बैचलर डिग्री के बेसिस पर निकलेंगे वो आप सारे दे सकते हैं। तो आपके पास में ये भी एक ऑप्शन होता है, इसलिए आपको जो है बैचलर डिग्री करना चाहिए। अब बैचलर डिग्री करने से प्लस पॉइंट ये भी होता है कि आप भविष्य में जो है आपको मास्टर्स करना है, मास्टर डिग्री करना है, लाइक एमबीए या तो एम फार्मा करना है या अदर जो है मास्टर डिग्री करनी है, तो इस बैचलर डिग्री के बेसिस पे आप मास्टर डिग्री कर सकते हैं, जिससे आपका एजुकेशनल गोल कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन यदि डिप्लोमा बस होता है तो आपको फिर से कोई बैचलर डिग्री करनी पड़ेगी, फिर आप मास्टर में ले सकते हैं। और यदि आप डिप्लोमा कर लिया है आपने और आप जो है बोलना चाहिए कि आपको करना है डिग्री, तो आप जो है बी Pharmacy में आपको एडमिशन मिल जाता है, लेकिन आपको फर्स्ट ईयर जो है आपको नहीं करना पड़ता, आपको डायरेक्ट सेकेंड ईयर से लेटरल एंट्री के तौर पर आपको एडमिशन मिलता है। तो आप चाहते हैं कि आपको जल्दी से बिजनेस सेटअप करना है तो आप डिप्लोमा कर लें और फिर जैसे ही आपका सेटअप अच्छा हो जाए तो उसके बाद आप फिर से जो है डिग्री कर सकते हैं। लेकिन जब जो स्पेशली स्टूडेंट 12th के हैं उनको डिग्री से ही शुरुआत करना चाहिए, जिससे कि आप क्या फिर एक बार जो पढ़ाई छूटती है तो फिर थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है उसको रीस्टार्ट करना। और डिप्लोमा की हम बात करें तो डिप्लोमा कोई भी एज ग्रुप आपका कर सकता है, इसमें कोई ऐसा इशू नहीं है। बैचलर डिग्री के लिए भी कोई ऐसा एज का वो इशू नहीं है, लेकिन एक साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट होता है कि बैचलर डिग्री मतलब कि स्टूडेंट्स के साथ में फिर से first year, second year, third year, final year करना डिफ़िकल्ट हो जाता है। अब एक और चीज़, जिन्होंने बायो से है और बीएससी कर चुके हैं तो उससे आपको कोई ऐसा प्लस पॉइंट नहीं मिलेगा। आपको जो है डिग्री यदि आप लेते हैं एडमिशन तो आपको फर्स्ट ईयर से ही एडमिशन मिलेगा। और मैं आपको सजेस्ट करूंगा यदि किसी की बैचलर डिग्री है तो बैचलर डिग्री ऑलरेडी आपके पास में है तो आप डिप्लोमा ही करिए, diploma in pharmacy. अब हम बात करते हैं जॉब्स की, तो जितने भी गवर्नमेंट सेक्टर्स हैं, वो चाहे डिप्लोमा हो चाहे आपका बैचलर डिग्री हो, उन सब में दोनों को कोई ऐसा वो नहीं है कि किसी को जॉब नहीं मिलेगी, दोनों ही एग्ज़ाम भर सकते हैं, क्योंकि जो गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स निकलते हैं उसमें डिप्लोमा होना चाहिए या तो आपका बैचलर और बैचलर डिग्री होनी चाहिए, ऐसा रूल है। फिर आप ये एग्ज़ाम दे सकते हो। उसके बाद में कंपनी में भी डिप्लोमा कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर सकते हैं, बैचलर डिग्री वाला भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। लेकिन ग्रोथ के ज़्यादा चांसेस जो है बैचलर डिग्री वाले के होते हैं ऑफिशियल तरीके से। बाकी यदि आप में स्किल्स है तो डिप्लोमा करने के बाद में भी बहुत अच्छी इनकम आप कर सकते हैं यदि आपको अच्छे इंस्ट्रूमेंटेशन हैंडलिंग या जिस भी डिपार्टमेंट में आप जाते हैं। कई सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं कंपनी में, लाइक आपका production department, QA department, quality assurance department होता है, क्वालिटी कंट्रोल डिपार्टमेंट होता है, फिर अदर डिपार्टमेंट होते हैं, फार्माकोविजिलेंस डिपार्टमेंट होते हैं, प्रोडक्शन हो गया, ऐसे बहुत सारे number of departments are there where you can work, जहां पर डिप्लोमा और फार्मा दोनों अप्लाई कर सकते हैं। फिर एक और होता है मार्केटिंग। हाँ, जैसे कई स्टूडेंट्स की फाइनेंशियल कंडीशन उतनी अच्छी नहीं है तो वो भी जो है डिप्लोमा जल्दी करके मार्केटिंग में आ सकते हैं। यदि आप में अच्छा कम्युनिकेशन स्किल है, आप में अच्छी कन्विंसिंग पावर है, नहीं भी है तो इस ड्यूरेशन में आप इनको सीखें और आप मार्केटिंग में इस डिप्लोमा के बेसिस में आ सकते हैं और एक अच्छी अर्निंग कर सकते हैं मार्केटिंग में। क्योंकि हाँ, मार्केटिंग में सबसे इंपॉर्टेंट होता है कम्युनिकेशन स्किल का होना और एक अच्छा फ्लुएंसी स्पीकिंग आना और अपने आपको प्रेजेंट करना, तो कहीं ना कहीं आपके लिए प्लस पॉइंट ही होगा। तो डिप्लोमा की बात की और हमने pharmacy की बात की, तो बैचलर आपका जितने भी कई सारे जो डिप्लोमा है, कई सारे आज की डेट में जो डॉक्टर्स लोग भी हैं जिन्होंने पहले अभी like B A M S, B H M S के कई सारे डॉक्टर्स हैं, वो भी प्रेफर करते हैं क्योंकि वो खुद चाहते हैं कि उनका खुद का एक मेडिकल शॉप हो, तो वो भी इस कोर्स को आज के समय में कर रहे होते हैं। कई सारे लोग जो अभी देखा होगा आपने कि ये जो सिनेरियो रहा है इसमें सबसे ज़्यादा किसी इंडस्ट्री में ग्रोथ की है तो वो है मेडिकल इंडस्ट्री में। और आज की डेट में ज़्यादातर स्टूडेंट का जो इन्फ्लुएंस है या जो हम बोल रहे हैं कि झुकाव है, प्रेफरिंग जो है वो इस मेडिकल कोर्स में आ रहे हैं, क्योंकि हाँ ये कोर्स हमेशा बूम ही करने वाला है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट ये है आप कोई सा भी कोर्स कर लें, आपको पर्सनल स्किल्स और कम्युनिकेशन स्किल तो इम्प्रूव करना ही होगा। तो हमने देखा कि बैचलर डिग्री किनको करना चाहिए और डिप्लोमा किनको करना चाहिए। तो डिप्लोमा यदि आपका सबसे इंपॉर्टेंट, मैं फिर कहूँगा कि आपको केवल और केवल मेडिकल शॉप का पर्पस है और आपको फ्यूचर में, तो इसमें कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी, आप बिल्कुल आराम से डिप्लोमा ही करें। और डिप्लोमा का फिर नहीं तो उद्देश्य क्या होगा, अभी ऐसी कोई गाइडलाइन नहीं आई है और भविष्य में आएगा तो आपको उसका एक ऑप्शन होगा, एक एग्जामिनेशन होगा, सिंपल होगा, बहुत टफ नहीं होने वाला है। यदि मेडिकल शॉप है और कई बार पर्पस है आपका और कई बार कंफ्यूजन होता है कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं आएगी, तो कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप डिप्लोमा कोर्स करके बढ़िया आराम से मेडिकल शॉप ओपन कर सकते हैं, अपना लाइसेंस बना सकते हैं। लेकिन लाइसेंस और रजिस्ट्रेशन तभी होगा जब कॉलेज पीसीआई अप्रूवल होगा कॉलेज में, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। A All India Council for Technical Education से तो एफिलिएटेड होते ही हैं कॉलेज, फिर यूनिवर्सिटी कई सारी खुद की होती हैं और कई सा, कई सारे कई सारी यूनिवर्सिटी से जो है जुड़े हुए रहते हैं। हम जैसे बात करें एमपी में ज़्यादातर कॉलेजेस राजीव गांधी यूनिवर्सिटी से जो है मान्यता प्राप्त है, तो वो यूनिवर्सिटी अलग होती है, कॉलेज ये चलाते हैं। और कई सारे इंस्टीट्यूट ऐसे हैं जो खुद अपने आप में एक यूनिवर्सिटी हैं।
तो कई सारी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके खुद के एग्ज़ाम होते हैं इंटरनल, वो आपके एडमिशन के लिए, और कुछ ऐसे होते हैं जो आपको डायरेक्ट 12th basis पर आपको एडमिशन दे देते हैं। तो 12th basis पर ही एडमिशन हो जाते हैं। और लगभग लगभग जुलाई के मंथ से जो है, लगभग 15 जुलाई से हम बोलें कि काउंसलिंग की डेट्स आ जाती हैं और रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाती है। थोड़ा बहुत डिले हो सकता है, तो आपको ध्यान में रखना है कि इस आ, क्योंकि एक बार यदि एडमिशन प्रोसेस एंड हो जाती है और एडमिशन्स फिलअप हो जाते हैं तो फिर कोई चांसेस नहीं होता है रजिस्ट्रेशन के बाद में। इसलिए यदि आप इस कोर्स को करना चाहते हैं तो आप ध्यान दें टाइम का। और इसके लिए कई सारे डॉक्यूमेंट्स रिक्वायरमेंट होते हैं, तो डॉक्यूमेंट्स जो भी रिक्वायरमेंट है मैं डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करा दूंगा। ऐसा कोई बहुत ज़्यादा वो नहीं है, जो General Category, OBC और अदर जो शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड आपका ट्राइब्स उनके लिए अलग अलग Category वाइज जो है डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट होती है, तो वो डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। और बैचलर डिग्री के लिए ऑलरेडी मैंने जो है एक आपको प्रोवाइड कर रखा है, पहले एक वीडियो बनाया है तो उसमें भी आप देख सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। और ऐसे कई सारे डिपार्टमेंट्स की जब हम बात करें तो लाइक बहुत सारे डिपार्टमेंट भी होते हैं इसमें आपके, लाइक हम बात करें कि डिपार्टमेंट वाइज, तो वो उनके अलग अलग वीडियोज़ में फ्यूचर में आपको इसमें जानकारी देते रहूँगा। और आने वाले समय में डिप्लोमा से रिलेटेड सीरीज़ और बैचलर डिग्री के सारे सब्जेक्ट थे जो है सीरीज़ भी मैं इसमें प्रोवाइड कर दूंगा। तो ये चीज़ों का ध्यान रखना है आपको, कोई प्रॉब्लम नहीं जाएगी आज की डेट में। आप ऑफलाइन ऑनलाइन बहुत सारे सोर्सेस अवेलेबल हैं आपको पढ़ने के लिए। तो फार्मा एक बहुत अच्छा बूमिंग आपका इंडस्ट्री है और बहुत सारे इसमें ग्रोथ के चांसेस हैं। अपने लोकल एरिया से लेके आप मल्टीनेशनल कंपनी तक का सफ़र इस कोर्स के माध्यम से कर सकते हैं। कोर्स आप चाहे बैचलर डिग्री करें चाहे डिप्लोमा करें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट होता है स्किल सीखना, लेकिन बैचलर डिग्री का प्लस पॉइंट ये है कि आपको मास्टर्स भविष्य में आप बहुत आसानी से कर सकते हैं, जो कि एक अच्छा प्लस पॉइंट है। एक एजुकेशनल गोल भी होता है कई लोगों का। जैसे कई लोग से पूछा जाता है कि आपने क्या किया है, तो हम डिप्लोमा बस बोलेंगे, तो थोड़ा सा वो कई बार ऐसा आपको लगता है कि हाँ डिप्लोमा नहीं कुछ और भी होना चाहिए, तो बैचलर डिग्री एक अच्छा पॉइंट होता है। और भविष्य में आपको मास्टर्स भी करना चाहिए, एजुकेशन एक अच्छा होता है। और ये भविष्य में आप यदि कंपनी में या कोई गवर्नमेंट भी वैकेंसीज निकलती है तो वहाँ पर प्रायोरिटी मिलती है मास्टर्स डिग्री को, तो इसको आपको ज़रूर करना, चाहे वो सैलरी के पॉइंट ऑफ व्यू से हो, चाहे वो पोस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से हो। कई सारे इंस्टीट्यूशन में भी ऐसा होता है। तो यदि डिप्लोमा आपने किया है तो डिप्लोमा के बाद यदि आप फिर से बैचलर डिग्री करना चाहते हैं तो आप कॉलेज में सेकेंड ईयर से आप जो है फिर से डिग्री को कंटिन्यू कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं सब्जेक्ट्स की, तो सब्जेक्ट्स दोनों में लगभग लगभग कॉमन होते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स को हम देखें तो फार्मास्यूटिक्स। फार्मास्यूटिक्स क्या सब्जेक्ट होता है? फार्मास्यूटिक्स का मतलब ये होता है कि एक रॉ मटेरियल को एक डोजेस फॉर्म में कैसे बनाते हैं, जैसे टैबलेट, कैप्सूल, सिरप, ये सुना होगा आपने। तो ये कैसे मैन्युफैक्चरिंग होती है, उनके लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट्स होती है, क्या इंडस्ट्रियल रिक्वायरमेंट है, क्या लैब बेसिस पे रिक्वायरमेंट है, ये आपका फार्मास्यूटिक्स सब्जेक्ट होता है। एक होता है मेडिसिनल केमिस्ट्री या केमिस्ट फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री, उसमें एनालिसिस, मेडिसिनल केमिस्ट्री, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। उसमें क्या होता है कि केमिकल स्ट्रक्चर बेसिस बेसिकली उसके बारे में स्टडी करते हैं कि केमिकल स्ट्रक्चर का और ड्रग की एक्टिविटी का क्या रिलेशनशिप है, इससे रिलेटेड स्टडीज करते हैं आप, उसका बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन होता है। फिर इसमें थर्ड जो एक और इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होता है वो होता है फार्माकोलॉजी। फार्माकोलॉजी क्या होता है कि कोई भी ड्रग आपने खाई तो वो ड्रग आपकी बॉडी में जाने के बाद में अपनी बॉडी ने क्या उसका रिस्पॉन्स किया, लाइक एब्जॉर्ब हुई, डिस्ट्रीब्यूट हुई, मेटाबोलाइज हुई, एक्सक्रीट हो गई, ये बॉडी ने किया। अब उस ड्रग ने क्या किया आपकी बॉडी के अंदर जाके, कैसे आपको ठीक किया? आपको हेडेक हो रहा था, आपने ओरली मेडिसिन ली, टैब आपने टैबलेट खाई और आपका सिर दर्द ठीक हो गया, तो वो क्या मैकेनिज्म ऑफ एक्शन था उसका? तो ये फार्माकोलॉजी में आप पढ़ते हैं, तो उसके बहुत ईजी होता है, बिल्कुल टफ नहीं है। और आप चाहे हिंदी मीडियम से हो चाहे इंग्लिश मीडियम से हो, तो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स कई बार सोचते हैं कि इंग्लिश मीडियम में इस कोर्स को करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो मैं कहूँगा कि I am also from Hindi medium, I am also from Hindi medium and many students are belonging to Hindi medium and they are doing a very good, I will say they are doing a very fantastic job in the field of pharmaceutical industry. तो बिल्कुल नहीं है, I am from rural area, I was means it was like I studied twelfth तक हिंदी मीडियम में पढ़ाई की, उसके बाद में लग रहा था कि it was to me also कि कैसे करूँगा मैं, इतनी मोटी मोटी बुक्स होती हैं, क्या होती हैं, बट बहुत ईजी होता है। इसी बहाने आप इंग्लिश भी सीख जाते हैं और कम्युनिकेशन स्किल, ये एक टेक्निकल कोर्स है तो कम्युनिकेशन स्किल भी सीखते हैं आप, प्रैक्टिकली भी चीज़ों को देखते हैं आप और जो है थ्योरी भी पढ़ते हैं। तो एक एक आपको एक अच्छा ओवरऑल ग्रूमिंग एक बहुत अच्छी होती है फार्मास्यूटिकल फील्ड में जब आप होते हैं, और कहीं भी रह के आप जो है भूखे नहीं रह सकते, आप में इतनी कैपेबिलिटी और इतनी क्षमता तो डेवलप हो जाती है कि आप कुछ ना कुछ तो ज़रूर कर सकते हैं। तो मेडिकल फील्ड हम बात करें डिप्लोमा और बी Pharmacy, तो ये चीज़ें हैं। और यदि आपके मन में कोई डाउट है, कोई क्वेश्चंस हैं या कोई बात है तो आप पूछ सकते हैं। यदि हम बात करें इसमें स्कॉलरशिप की, तो Category वाइज इसमें स्कॉलरशिप मिलती है। बैचलर डिग्री की बात करें तो इसमें स्कॉलरशिप ज़्यादा मिलती है, और डिप्लोमा की बात करें तो इसमें स्कॉलरशिप का जो चांसेस होता है लगभग बारह हज़ार से पंद्रह के बीच में ही समथिंग समथिंग होता है। लेकिन यदि हम बात करें उसमें आपका बैचलर डिग्री में स्कॉलरशिप की, तो ये लगभग लगभग Category ओबीसी की बात करें तो फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट उनको मिल जाती है। और यदि हम बात करें कि जो S T S C category तो उनको ज़्यादा चांसेस होते हैं, और एस टी Category में तो लास्ट ईयर जो है कंप्लीट जितनी फीस है उतनी स्कॉलरशिप भी आ गई है। तो जो Category वाइज है वो भी बेनिफिट इसका ले सकते हैं। आप एडमिशन जरूर लें, टेक्निकल कोर्स है, चीज़ों को अच्छे से सीखें, मल्टीनेशनल कंपनी में जाएं, अपने करियर को एक नई उड़ान दें। बहुत अच्छे स्कोप हैं इस फील्ड में। फार्मा की बात करें तो फिर हम सब्जेक्ट्स की बात कर रहे हैं तो फार्माकोलॉजी के बाद में एक फार्माकोग्नोसी होता है। फार्माकोग्नोसी का मतलब ये होता है कि जो हमको रॉ मटेरियल्स होते हैं, क्रूड ड्रग होती हैं, उनसे हमको दवाइयाँ मिलती हैं, तो उनकी स्टडी से रिलेटेड होता है। तो ये चीज़ें जो है इंपॉर्टेंट होती हैं आपके डिप्लोमा वर्सेस और हम बात करें बैचलर डिग्री में। और अदर सब्जेक्ट्स भी हैं, मैनेजमेंट हो गया आपका, बायोटेक्नोलॉजी हो गया, बायोकेमिस्ट्री हो गया, और कुछ ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के सब्जेक्ट होते हैं। तो मैं फिर बोलूँगा कि टफ कुछ नहीं होता है, आप बहुत अच्छे से कर सकते हैं। और इंग्लिश इसी बहाने आप सीख जाएंगे, कम्युनिकेशन स्किल सीखेंगे। ये तो आपके हर एक फील्ड में आज एक बहुत बेसमेंट बन चुका है। तो ये भी आप देखें कि नहीं आती है, कोई बात नहीं, आप मेहनत करें, आराम से हो जाएगा। और इंग्लिश से रिलेटेड भी मैं आने वाले समय में क्लासेस लूँगा, और English class, how to improve your English speaking, writing skills को कैसे इंप्रूव करना है। तो आप ज़रूर जो है वीडियो को लाइक करें आपको अच्छा लगा तो, और भविष्य में मैं ऐसी वीडियोज़ और आपके लिए लाते रहूँगा, और अच्छी अच्छी चीज़ें जो भी फार्मा से रिलेटेड है उससे रिलेटेड भी वीडियोज़ आपको जो है आपको मेरे चैनल में मिल जाएंगे। So thank you and all the best for your career.